Hello guys and welcome to Testbook super coaching platform. Testbook super coaching platform के ऊपर आप सभी स्टूडेंट्स का मैं स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे कि CSIR NET JRF exam को क्रैक करने के लिए किन चीजों का आप लोगों को खास ध्यान रखना है, बिकॉज अभी सिर्फ 20 दिन बचे हुए हैं, तो लास्ट के 20 डेज की आप लोगों की क्या स्ट्रेटेजी होने वाली है। ये एग्जाम एक महीने के पोस्टपोन होने के बाद दोबारा से हो रहा है, तो काफी सारी स्टडीज के अंदर आप लोगों के डिफरेंट चेंजेस आया होगा। बहुत सारे लोग बहुत सारे स्ट्रेस फील कर रहे होंगे कि सर अब क्या करें, किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए, अभी हम क्या करें। रिवीजन मेरा पहले भी हो चुका था, मैं बाद में भी रिवीजन ही कर रहा था, कि अभी भी लास्ट के ट्वेंटी डेज के अंदर मैं रिवीजन ही करता रहूं, है ना। तो बहुत सारे डाउट्स आप लोगों के मन में होंगे कि इन ट्वेंटी डेज के अंदर आपको क्या करना चाहिए। आज के इस वीडियो के अंदर उसी चीज को हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए अगर आप CSIR NET exam के अंदर एक अच्छी खासी रैंक लेकर आना चाहते हैं तो। तो मैं कुछ पॉइंट्स बनाकर लेकर आया हूं जिसकी हेल्प से आप लोग अपनी रैंक को डेफिनेटली बूस्ट कर पाओगे। देखिए, तैयारी आप लोगों की ऑलरेडी हो चुकी है। एग्जाम वैसे तो आपका जून में होना चाहिए था, तो मैं ये मानकर भी चल लेता हूं कि भैया मैक्सिमम लोगों ने जो जो ईमानदारी तैयारी कर रहे थे उन लोगों ने जून का जो डेट था आपके पास ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून से पहले ही अपना सारा सिलेबस पूरा कर लिया होता है ना, वो उसके हिसाब से प्लान कर रहे थे। और एग्जाम के कुछ एक दो हफ्ते पहले ही आपके पास ये पोस्टपोन्ड की न्यूज आई थी। ऐसा नहीं है कि भैया बहुत पहले ही आपके पास न्यूज आ गई थी। तो मैक्सिमम लोगों ने अपनी तैयारी जो है ना वो कर ली थी, राइट। उसके बाद एक महीने का आपके पास ये एग्जाम पोस्टपोन्ड हुआ। बहुत सारे टीचर्स ये भी कहने लगे भैया कि अभी एक, एक महीने एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया है तो नए नए टॉपिक्स भी आप लोग शुरू कर दीजिए। तो बहुत सारे बच्चों ने नए नए टॉपिक्स भी शुरू करे होंगे। और लास्ट टेन डेज के अंदर मैं ये मान लेता हूं कि लास्ट टेन और ट्वेंटी डेज के अंदर बहुत से बच्चों ने नए टॉपिक स्टार्ट किए होंगे और डेफिनेटली करना भी चाहिए था, एक अच्छा टाइम था, अच्छा खासा टाइम आपके पास था, तो कुछ और एडिशनल यूनिट्स अगर आप लोग कवर कर लोगे तो डेफिनेटली आपको एडवांटेज रहेगा। लेकिन अभी टाइम नहीं है कि आप लोग कोई नया यूनिट यहां पर कोई स्टार्ट करो, तो स्टॉप स्टडिंग न्यू टॉपिक्स। अब आप लोग अपने जो नए टॉपिक्स जो आप लोग शुरू कर रहे थे पिछले 20 दिनों से, आप लोग जो नए टॉपिक शुरू कर रहे थे बिकॉज एग्जाम पोस्टपोन्ड हुआ था तो आपको लग रहा था कि यार एक दो यूनिट मैं और कवर कर लेता हूं, तो मैक्सिमम बच्चों ने नए टॉपिक शुरू कर दिए थे। लेकिन अभी टाइम नहीं है भैया, अभी लास्ट के ट्वेंटी डेज बचे हुए हैं और इस बार बच्चों को अच्छा खासा टाइम मिला है, तो डेफिनेटली ये भी मानकर चल सकते हो आप लोग कि कट ऑफ भी इस बार हाई जा सकती है। तो आपकी प्रिपरेशन और भी बढ़िया होनी चाहिए। लास्ट टाइम कट ऑफ गई थी भैया एक सौ अठारह नंबर की, तो इस बार आपकी आपकी तैयारी होनी चाहिए कि मैं भैया 125 प्लस तो मैं स्कोर करूं ही करूं, है ना। तो 125 प्लस अगर आप लोग स्कोर करना चाहते हो तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिन चीजों को आप लोगों ने पिछले सेवन मंथ में स्टडी किया है वो चीजें आप लोग रिवाइज करके जाए, बिकॉज क्वेश्चंस तो वहीं से आएंगे, सिलेबस तो आपको पहले पता ही था, राइट। तो आप पढ़ तो सिलेबस के अंदर से ही रहे थे और क्वेश्चन भी वहीं से आएंगे। इट इज जस्ट कि आपकी मेमोरी में क्या वो सब चीजें अभी है, क्या अभी वो सब चीजें आपकी मेमोरी के अंदर है। जब आप लोग एग्जाम हॉल के अंदर जाओगे आपको किसी फॉर्मूले की रिक्वायरमेंट होगी तो क्या वो फॉर्मूला आपकी मेमोरी के अंदर रहेगा उस वक्त, दैट इज इंपॉर्टेंट. और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है भैया कि आप लोग ना रिवीजन करते रहिए। तो आपको नए टॉपिक्स बिल्कुल भी नहीं पढ़ने हैं। इसका मतलब ये है कि अब आपको मेजरली रिवीजन के ऊपर अपना मेन फोकस रखना है गाइस, है ना। जितने भी टॉपिक्स आप लोग पहले कवर कर चुके हैं उन टॉपिक्स को आप लोग बार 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 रिवाइज कीजिए। एंड अगर आपने प्रॉपर प्लानिंग करी होगी तो आपको ये पता होगा कि आपने किन टॉपिक्स को प्रिपेयर किया है पार्ट सी के लिए, किन को आपने प्रिपेयर किया है पार्ट बी के लिए, राइट। तो पार्ट सी जो मेजर एक स्कोरिंग आपके पास पार्ट रहता है, उस पार्ट के लिए आपने जो चैप्टर्स पढ़े हैं, ऑफकोर्स आपने कोई एक ब्रांच या तो कंप्लीट पढ़ी होगी या फिर आपने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़े होंगे हर एक ब्रांच के अंदर से, तो वो बड़ी यूनिट्स होती हैं, तो उन बड़ी यूनिट्स को आप लोग प्लीज रिवाइज कीजिए। सारे नोट्स को आप लोग गो थ्रू कीजिएगा। ये बिल्कुल नहीं करना है कि यार स्टार्टिंग वाला पार्ट छोड़ देते हैं, एंड वाला पार्ट पढ़ लेते हैं। सवाल तो कहीं से भी आ सकता है, है ना, पूरे चैप्टर के अंदर से सवाल तो कहीं से भी आ सकता है। तो ये आप मेक श्योर करें कि अभी आप लोग रिवीजन जब कर रहे हैं तो आप एक लॉन्ग रिवीजन कीजिए पहले। अभी 20 दिन हमारे पास है तो आप एक दिन के अंदर 2 या 3 चैप्टर रिवाइज कर सकते हैं इजीली। जो बड़े यूनिट है उसको आप एक दिन दीजिएगा, लेकिन कोई बात नहीं, जो छोटे छोटे यूनिट्स होती है उनको मिक्स करके आप एक दिन में 2-3 यूनिट रिवाइज तो कर सकते हैं। पढ़ाई आपने ऑलरेडी कर रखी है, रिवीजन जल्दी ही हो जाता है, राइट। तो आपको रिवीजन पे ऊपर ज्यादा फोकस रखना है, जो भी आपने पढ़ा है उसे आप लोग प्लीज टाइम भी रिवाइज जरूर करते रहे। इसी के साथ साथ पीवाईक्यूज जो आपके पास है उन्हें आप एक बार दोबारा से सोल्व करें, बिकॉज एग्जाम जून में होने वाला था तो आप सभी लोगों ने पहले सारे पीवाईक्यूज कर लिए होंगे। और मेजरली जो आपके पास पीवाईक्यूज होते हैं वो ईजी होते हैं, तो ऐसा नहीं कि उनको करने में बहुत टाइम लग जाता है आपको। और जब मैं बोल रहा हूँ पीवाईक्यू तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि इसके अंदर यार CSIR NET के पीवाईक्यू भी है, इसके अंदर आपके पास गेट के पीवाईक्यूज भी है, और इसके अंदर आपके पास आईआईटी जैम के पीवाईक्यूज भी है। अगर आपके पास टाइम बचता है तो मैं तो कहूंगा कि टीफर के आप डालिए इसके अंदर, बार्क के आप डालिए इसके अंदर, आईआईटी जेई एडवांस के आप डालिए इसके अंदर, उनके पीवाईक्यूज भी आप कर सकते हैं। बट अभी टाइम कम है तो एक बार फिर से आप CSIR NET के, गेट के और आईआईटी जैम के पीवाईक्यूज को उठाकर देखिए। आपने अगर पहले कर लिया है, मान ले पीवाईक्यूज, आपने अच्छे से रिवीजन भी कर लिया है, तो मैं आपको ये बोलूंगा कि आप प्रीवियस ईयर पेपर्स उठाइए इस बार, है ना, कि यार 2017 का मैंने पेपर उठा लिया और 2017 का पेपर उठा लिया मैंने CSIR NET का, उस एग्जाम को देकर देखता हूं एज अ मॉक टेस्ट कि मैं उसमें कितना स्कोर कर पाता हूं। जब आप पेपर को सॉल्व करते हैं तो वहां पर बहुत सारे चैप्टर्स के बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, तो एक क्वेश्चन देखोगे तो आपका दिमाग होना चाहिए कि भाई किस चैप्टर का ये क्वेश्चन है, कौन सा फॉर्मूला इसके अंदर लगेगा। फर्क होता है कि एक आप पूरा पेपर सोल्व कर रहे हैं या फिर आप एक ही चैप्टर के क्वेश्चन कर रहे हैं ना, उसमें फर्क होता है आपके पास, राइट। तो अगर आपने पीवाईक्यूज ऑलरेडी पहले कर लिए हैं, रिवाइज भी आपने एक बार कर लिए हैं, दोबारा भी आपने कर लिए हैं, तो इस बार आप प्रीवियस ईयर पेपर की फॉर्म के अंदर यहां पर उन क्वेश्चंस को दीजिए। जो ट्रेंड पहले के क्वेश्चंस के अंदर आता था पेपर के अंदर वैसा ही ट्रेंड आएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस करने की फिलहाल कोई ऐसी नीड नहीं है, अदरवाइज आप बस डिमोटिवेट ही हो जाओगे, राइट। तो ट्राई करो कि आप सारे के सारे previous year previous year questions NET के, गेट के और आईआईटी जैम के तीनों के आप अच्छे से कवर करें, राइट। इसी के साथ साथ <clears throat> आपको अगर बार्क के पीवाईक्यू मिलते हैं, टीफर के पीवाईक्यू मिलते हैं, तो उनको भी आप लोग डेफिनेटली देखिएगा, या फिर सेट एग्जाम की पीवाईक्यूज है उनको भी आप डेफिनेटली देख सकते हैं। और उसमें से जो भी क्वेश्चंस आपको डिफिकल्ट लगे ना उनको मार्क करो, आप मार्क करो कि यार एक पर्टिकुलर चैप्टर है, मान लो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर मैंने पीवाईक्यूज देखे, 10 क्वेश्चन है, मेरे को बहुत ज्यादा सोचना पड़ा, मेरे को टाइम लगा, तो उन 10 क्वेश्चंस को मार्क कर लो। क्यों मार्क कर लो? बिकॉज लास्ट के दिनों के अंदर उन मार्क्ड क्वेश्चन को भी जरूर देख कर जाना।
अगर वैसा टाइप एग्जाम में आ गया तो एग्जाम में भी टाइम लग जाएगा फिर आपको, राइट। तो अगर आप वो मार्क क्वेश्चन देखकर जाओगे तो वहां पर भी आपका दिमाग जल्दी चलने लग जाएगा। साथ में नए क्वेश्चंस के लिए आप लोग दे सकते हैं भैया मॉक टेस्ट। तो मॉक टेस्ट आपको लगाने हैं काफी सारे। आई होप कि आप लोग जुड़े हुए हो टेस्ट बुक प्लेटफॉर्म के ऊपर और यहाँ पर आपको काफी सारे मॉक टेस्ट मिल रहे हैं। लाइव डिस्कशंस भी हम लोग लेकर आते हैं मॉक टेस्ट के। तीन टेस्ट हमने आपको पहले कराए थे और भी टेस्ट हम लोग अभी आपके लिए लेकर आएंगे और वो टेस्ट भी हम आपको कराएंगे, राइट। तो आप भी अपनी तरफ से मॉक टेस्ट दीजिए और अपने टेस्ट को एनालाइज कीजिए, कितना आप नेगेटिव स्कोर कर रहे हो, किस चैप्टर में नेगेटिव स्कोर कर रहे हो, क्या कंसिस्टेंटली आप लोग एक ही चैप्टर से नेगेटिव स्कोर कर रहे हो, तो फिर अवॉइड करना कि भैया वो चैप्टर आप नहीं करें, है ना। अगर नंबर पॉजिटिव नहीं आ रहे हैं तो नेगेटिव तो ना आए एटलीस्ट, राइट। तो एनालाइज भी करना है भैया मॉक टेस्ट देने के बाद, ऐसा नहीं कि बस टेस्ट दे दिया, एनालाइज करो उसको कि आपकी आपकी जो स्कोरिंग थी वो किस एरिया में ज्यादा थी, कहां पर आप वीक थे, कहां पर आप नेगेटिव ले रहे हो, कहां पर आपकी एक्यूरेसी बढ़िया है। थोड़ा सा एनालाइज भी करिए उसके ऊपर, वहां पर थोड़ा टाइम आप स्पेंड कर सकते हैं। And this is the most important point guys, don't overthink. बहुत सारे लोग ना अभी जैसे लास्ट टाइम जून में जब एग्जाम होने वाला था तो उसके दस पंद्रह दिन पहले लोग ऐसे बोलने लग जाते थे भैया कि सर बड़ा डर लग रहा है, इस बार होगा ही नहीं होगा, बड़ा डर लग रहा है। हम लोग सीधा रिजल्ट की तरफ हम लोग सोचने लग जाते हैं, अरे अभी तो हमारा टाइम प्रिपरेशन का है ना, बीस दिन अभी हमारे है ना, तो अभी तो प्रोसेस चल रहा है प्रिपरेशन का, तो पहले अपना प्रोसेस तो बढ़िया करिए आप, रिजल्ट के ऊपर बाद में फोकस करेंगे हम लोग। रिजल्ट डेफिनेटली आपका अच्छा आएगा अगर आपने प्रोसेस को ठीक से फॉलो किया है। तो अभी प्रिपरेशन का टाइम है, ज्यादा ओवरथिंक मत कीजिए रिजल्ट के ऊपर लेकर। अगर आप नर्वस हो तो नर्वस होना भी चाहिए, एग्जाम दिया दे रहे जा रहे हो आप लोग, तैयारी करिए आपने उसके लिए, बहुत सारे बच्चे वहां पर आएंगे, है ना, उसमें से कुछ बच्चे ही सेलेक्ट होंगे, तो नर्वसनेस तो आएगी। और टॉपर भी नर्वस रहता है, ऐसा नहीं कि जो टॉप करने वाला एग्जाम में वो फिलहाल एकदम चिल बैठा, रिलैक्स बैठा है कि हाँ भाई मैं तो जाऊंगा टॉप करके आ जाऊंगा, वो भी नर्वस बैठे हैं। सब स्टूडेंट्स फिलहाल नर्वस ही बैठे होंगे, राइट। तो आपको ज्यादा ओवरथिंक नहीं करना है, अभी प्रिपरेशन का टाइम है, टाइम को वेस्ट ना करें, जितना हो सके आप लोग रिवीजन कीजिए, क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए, मॉक टेस्ट आप लोग दे सकते हैं। नया टॉपिक अभी स्टार्ट करने की बिल्कुल भी नीड नहीं है, तो जो आपने पहले पढ़ लिया है उसी को ही बस आप लोग साथ साथ रिवाइज करते रहिए। इसी के साथ साथ आपकी रिवीजन को और भी अच्छे तरीके से लाने के लिए टेस्ट बुक सुपर कोचिंग आपको हमेशा होता ही है <clears throat> और काफी सारी लेक्चर सीरीज हम लोगों ने ऑलरेडी चलाई हुई है। एंड अगर आप लोग लेक्चर्स को मिस करते हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब करोगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेक्चर्स आप कोई भी मिस नहीं कर पाओगे। साथ में आप लोग मेरा ये टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर आपको सभी यूट्यूब सेशंस की <clears throat> सभी फ्री मास्टर क्लास की नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल जाती है, साथ में यूट्यूब सेशंस की पीडीएफ भी आपको मिल जाती है। तो लास्ट में कम टाइम है, पीडीएफ को देखकर आप जो पहले के लेक्चर्स आपके हो चुके हैं उनकी पीडीएफ को आप अभी भी देख सकते हो और वहां से भी आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो। इसी के साथ साथ भैया जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं दिसंबर बैच की और इस अटेम्प्ट को भी दे रहे हैं, वेल एंड गुड, बिल्कुल आपको देना चाहिए। लेकिन अगर आपकी तैयारी नहीं है, आप प्रिपरेशन करना चाहते हो दिसंबर एग्जाम की, तो elite batch testbook super coaching ने लॉन्च कर दिया है, अभी एक दो दिनों में स्टार्ट हुए, आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहां पर आपको मिलेगा structured live plus recorded classes, एकदम लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर बेस्ड है ना, आपका डिटेल्ड सिलेबस कवरेज यहां पर होगा और टॉपिक वाइज आप लोगों के काफी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। मोर देन 3000 प्लस क्वेश्चंस आप लोगों को यहां पर मिल जाएंगे।
साथ में डाउट रेजोल्यूशन आपके लिए twenty four into seven open रहेगा। आप जिस फैकल्टी से पढ़ रहे हो आप उस फैकल्टी से भी डाउट पूछ सकते हो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको कंप्लीटली सोल्ड मिल जाएंगे, तो वो भी आप बिल्कुल आपके लिए बेनिफिट रहेगा। मॉक टेस्ट सीरीज जिसमें नए नए क्वेश्चंस रहेंगे वो आप लगाइएगा, है ना। डिटेल्ड सॉल्यूशन आपको उसका मिलेगा एंड स्ट्रक्चर्ड स्टडी नोट्स भी हम आपके बनवा देंगे। सभी सब्जेक्ट्स के अंदर है ये आपके लिए, है ना। केमिकल साइंस के लिए भी है, लाइफ साइंस के लिए है, मैथमेटिकल साइंस के लिए, फिजिकल साइंस के लिए भी है। तो अगर आपकी कोई फ्रेंड दूसरी ब्रांच में है तो आप उनको भी डेफिनेटली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बट केमिकल साइंस वाले बच्चे एलिट बैच में जरूर जुड़े अगर आप लोग चाहते हैं एक अच्छी रैंक निकालना दिसंबर वाले अटेम्प्ट के अंदर। और जो बच्चे ये जून का एग्जाम दे रहे हैं और इस 20 दिनों के अंदर उनको लगता है कि यार हमें एक ये बूस्टर कोर्स का एक्सेस मिल जाए। क्या है हमारा बूस्टर कोर्स? हमारा एक बूस्टर कोर्स था गाइस, जिसके अंदर हम लोगों ने काफी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई थी। मोर देन 3000 प्लस क्वेश्चंस आपके पास इस बूस्टर कोर्स के अंदर थे। तो उस बूस्टर कोर्स का एक्सेस आपको अभी भी मिल सकता है। और कमाल की बात यह है, अगर आप कॉन्फिडेंट हो, आपको लगता है कि आप लोग जेआरएफ निकाल दोगे, तो जितना भी फीस अभी आप पे करोगे ना इस कोर्स में जुड़ने के लिए, वो सारा के सारा फीस 100% रिफंड आपको कर दिया जाएगा। साथ में free enrolment in mentorship programme भी मिलेगा। मतलब जेआरएफ क्वालिफाई करने के बाद क्या करना चाहिए, पीएचडी अगर आप चाहते हो एनरोल करने के लिए तो उसके लिए क्या स्टेप्स फॉलो करेंगे, उसके लिए आपको यहां पर मेंटोरशिप मिलेगी। चलिए, आपने ज्वाइन किया, जेआरएफ क्वालिफाई नहीं कर पाए, आपका नेट क्वालिफाई हो गया, तो इन दैट केस आपको 80% आपकी फीस रिफंड कर दी जाएगी। So if you are confident कि आप निकाल लोगे, बूस्ट करना चाहते हो, बूस्टर कोर्स आपकी हेल्प करेगा, निकाल लोगे, उसके बाद फीस भी आपकी रिफंड हो जाएगी। So this is testbook CSIR NET cashback program. इसके अंदर आपको जरूर जुड़ना चाहिए। आपको हमारे बूस्टर कोर्स के साथ साथ दिसंबर 2024 के एलिट बैच का एक्सेस भी मिल जाएगा। तो अगर आपको लाइव पढ़ना है, आपको दिसंबर की तैयारी करनी है, तो फिर आप डायरेक्टली वहां से दिसंबर की तैयारी भी कर सकते हो, right. This is it for this session. आप लोगों से मुलाकात होगी ऐसे ही एक और सेशन के अंदर। उम्मीद करता हूं कि आज की जो टिप्स मैंने आपके साथ डिस्कस करी ये आपको समझ आई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। इनको जरूर फॉलो कीजिएगा, डेफिनेटली आप लोगों की हेल्प भी होने वाली है। जाने से पहले सेशन को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ, एंड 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 मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। Till then, happy learning to all of you guys. Thank you so much for joining in today's class. Thank you so much.